Hello friends friends आज की वीडियो में आपको ये बताने वाला हूँ कि आप facebook के अंदर अपनी आईडी के अंदर कैसे ग्रुप क्रिएट कर सकते हैं और उसके अंदर कैसे किसी को भी ऐड कर सकते हैं। फ्रेंड्स उससे होगा क्या है कि आपके जो जो आपकी फ्रेंड लिस्ट में होगा वो जो नेम आप रखेंगे अपने ग्रुप का उसके अंदर वो ऐड होते जाएंगे और आप कोई भी आईडी से उसके अंदर अपने फ्रेंड्स को ऐड कर सकेंगे उस ग्रुप के अंदर। तो फ्रेंड्स चलिए सीखते हैं कि कैसे हम ग्रुप को ऐड करते हैं और कैसे उसके अंदर हम फ्रेंड्स ऐड कर सकते हैं अपने computer या laptop के अंदर। तो फ्रेंड्स सबसे पहले अपने ब्राउज़र ओपन करते हैं computer और laptop के अंदर जो आप यूज़ करते हैं। जैसे मैंने क्रोम ओपन करा है और यहाँ पर आपने friends F B dot com लिख देना है। एफ बी डॉट कॉम लिखने के बाद फ्रेंड्स अगर आपकी आईडी लॉगिन है तो वो लॉगिन हो जाएगी डायरेक्ट। अगर आपकी लॉगिन नहीं है तो आपसे ईमेल पासवर्ड मांगेगा, आपने डायरेक्ट ईमेल पासवर्ड डाल के उसको ओपन कर लेना है। फ्रेंड उसके बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन दिखेगा एक्सप्लोर के अंदर ग्रुप्स का, आपको सिंपली इसके ऊपर क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर ऑप्शन दिखेगा एक क्रिएट ग्रुप का प्लस के साइन के साथ, आपको सिंपली इसके ऊपर क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको अपना ग्रुप का नेम देना है जो आप देना चाहते हैं। जैसे मैं नेम दे देता हूँ अभी DanishtechtTV। फ्रेंड्स अगर आप किसी को ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ पर उसका नेम डाल दीजिए या ईमेल एड्रेस डाल दीजिए, वो ऐड होता जाएगा। जैसे मैं अभी किसी को ऐड करके दिखाता हूँ, जैसे मेरी मेरी फ्रेंड्स लिस्ट में मैं इसको ऐड कर देता हूँ। मैं इस तरह से फ्रेंड्स आप ऐड कर सकते हैं जिस जिसको आप ऐड करना चाहते हैं। और फ्रेंड्स आप यहाँ से उसकी प्राइवेसी सेलेक्ट कर लीजिए कि आप उसको पब्लिक रखना चाहते हैं या प्राइवेट रखना चाहते हैं। पब्लिक से क्या है कि फ्रेंड्स ये ग्रुप हर किसी को दिखेगा और प्राइवेट से सिर्फ जो जो ऐड होंगे सिर्फ उनको ही दिखेगा। तो मैं अभी फ़िलहाल पब्लिक कर देता हूँ इस ग्रुप को और इसकी विजिबिलिटी विजिबल रहने देता हूँ, वाइड नहीं करता। और आप पिन टू शॉर्टकट्स कर देंगे तो फ्रेंड्स ये ग्रुप आपको ऊपर ऊपर दिखाई देगा। तो मैं इसके ऊपर भी चेक कर देता हूँ। तो फ्रेंड्स फिलहाल मैं ये दो जनों को ऐड करता हूँ ग्रुप में और आप क्रिएट के ऊपर क्लिक कर देता हूँ मैं। फ्रेंड जैसे ही आप क्रिएट के ऊपर क्लिक करेंगे जो आपका ग्रुप है पर वो क्रिएट हो गया है। अब फ्रेंड्स अगर आपको इसकी मतलब इसको ग्रुप के ऊपर फ़ोटो लगानी है, इसके जो ऊपर होता है प्रोफाइल पे जो पिक होती है इसकी अगर आपको अपलोड करनी है तो यहाँ से आप अपलोड पिक पर क्लिक करके सेलेक्ट करके इसके ऊपर आप सिंपली जो आपकी मन मर्जी चाहे उसको पिक लगा सकते हैं यहाँ पर। फ्रेंड्स ये सारे अब आपका ग्रुप क्रिएट हो गया है। फ्रेंड्स ग्रुप क्रिएट करने के बाद फ्रेंड्स अगर आपको दोबारा किसी को ऐड करना है इसके अंदर, फ्रेंड्स यहाँ से आपको ऑप्शन दिख जाएंगे इनवाइट मेंबर्स का, आपको सिंपली यहाँ पर उसका नाम डालना है या यहाँ पर सर्च करके उसको ऐड इजीली कर सकते हैं।
तो फ्रेंड्स ये थी आज की हमारी ट्रिक की कैसे आप facebook के अंदर अपना ग्रुप बना सकते हैं और कैसे अपने फ्रेंड्स को ऐड कर सकते हैं ईजिली। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो मेरे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करिएगा, क्योंकि ऐसी वीडियोस मैं आपके लिए लाता रहता हूँ रोजाना। Thanks.